इस वीडियो के लिए दो मुख्य सोर्स हैं। एक है स्टोरिया दो मोगोर, जो इटली के यात्री निकोलो मनुची के द्वारा लिखा गया है। निकोलो मनुची जो उस समय भारत में रहा जब यहां पर औरंगजेब का शासनकाल था, मतलब यहां की घटनाओं को निकोलो मनुची ने स्वयं देखा या नहीं भी देखा तो उस समय के सोर्सेज को पढ़कर अपनी किताब को लिखा। निकोलो मनुची न केवल औरंगजेब के शासनकाल में भारत था, बल्कि औरंगजेब के बाद में भी बहादुर शाह प्रथम, जहांदर शाह और फर्रुख शियर के शासनकाल तक वो भारत में रहा और यहीं पर वर्ष 1717 ईस्वी में जो वर्तमान चेन्नई है वहां पर उसकी मृत्यु हो गई थी। उसके द्वारा लिखी गई किताब स्टोरिया दो मोगोर को विलियम इरविन के द्वारा अंग्रेजी भाषा में ट्रांसलेट किया गया था और वही हमारा पहला सोर्स है इस वीडियो के लिए। दूसरा जो सोर्स है वो सर जदुनाथ सरकार की किताब है a short history of Aurangzeb. तो इन्हीं दोनों सोर्सेज के आधार पर अब मैं अपनी बात को आगे बढ़ाता हूं। दूसरे मराठा शासक CHHATRAPATI SHAMBHAJI RAJE, जो पहले मराठा शासक CHHATRAPATI SHIVAJI MAHARAJ के सबसे बड़े पुत्र थे, उनको मुगलों के द्वारा 1 फरवरी सोलह सौ नवासी ईस्वी को संगमेश्वर से गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करते समय उनको बाल पकड़कर घसीटा गया और बहादुरगढ़ ले जाया गया। वहां पर औरंगजेब के आदेश पर जब वो जेल में बंद थे तो रूहुल्ला खां उनसे मिलने के लिए गया और रूहुल्ला खां ने उनको जान बख्शने का ऑफर दिया कि आपको छोड़ दिया जाएगा जीवित, कुछ शर्तें हैं, आपके पास जो किले हैं वो लौटा दो, जिन खजानों पर धावा बोला गया है वो लौटा दो। लेकिन संभाजी राजे ने यह कहा कि तुम्हारे बादशाह से कहो अगर वो मुझसे दोस्ती करना चाहता है तो अपनी एक लड़की मुझे दे दे, मतलब अपनी एक लड़की की शादी मेरे साथ में करवा दे। सोचने वाली बात यह है कि जब उनको जान बख्शने का ऑफर दे दिया गया था तो इस प्रकार की बात उनके द्वारा क्यों कही गई, जबकि यह स्पष्ट था कि औरंगजेब के द्वारा उनको मौत के घाट उतारा जाएगा और यदि इस प्रकार की बात कही जाएगी तो मौत बहुत ज्यादा दर्दनाक हो सकती है। और जैसा हम देखते भी हैं कि जब 11 मार्च सोलह सौ नवासी नवासी ईस्वी को उनको मौत के घाट उतारा गया तो उससे पहले 15 से 20 दिनों तक उनको बहुत टॉर्चर किया गया, तड़पाया गया, उनकी आंखों में जलती सलाखें डाल दी गई, उनके अंग को धीरे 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 काटा गया। तो ऐसा आखिर क्यों कहा? ऐसी क्या घटना हो गई थी जिसकी वजह से उनको इस प्रकार की बात कहनी पड़ी थी? तो इस वीडियो में हम CHHATRAPATI SHAMBHAJI RAJE के शासनकाल के बारे में बात करेंगे, बात करेंगे किस प्रकार से षड्यंत्र के द्वारा उनको गिरफ्तार कर लिया गया था और कैसी दर्दनाक मौत उनको दी गई थी। इस वीडियो को पूरा देखना आप। मैं raman bhardwaj, आइए शुरू करते हैं।
विषय को आगे बढ़ाते हैं और वहां तक पहुंचे कि किस प्रकार से संभाजी राजे को मुगलों के द्वारा गिरफ्तार किया गया था और किन षड्यंत्रों के बीच में ये दूसरे मराठा शासक बने थे। उससे पहले एक बार इनके जीवन का हम परिचय ले लेते हैं, इनके शासनकाल की कुछ महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा कर लेते हैं। संभाजी राजे का जन्म 14 मई सन सोलह सौ सत्तावन ईस्वी को पुरंदर में हुआ था। पुरंदर जो वर्तमान में महाराष्ट्र के पुणे के अंतर्गत आता है, पुणे जिले में आता है। इनके पिता पहले मराठा शासक CHHATRAPATI SHIVAJI MAHARAJ थे। इनकी माता का नाम साईबाई था। अब गौर करना, सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में जब इनका जन्म हुआ था तो उस समय की क्या राजनीतिक पृष्ठभूमि रही, क्या राजनीतिक उठापटक रही, इसका चित्र भी आपके दिमाग में बनना चाहिए ताकि आप किसी बात को रटे नहीं। हम जानते हैं सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में मुगल शासक शाहजहां के बीमार होने की खबर फैली थी और यह अफवाह फैली थी कि शाहजहां की मृत्यु हो चुकी है। अफवाह फैली थी, सच्चाई नहीं थी। यह हम जानते हैं कि शाहजहां को बाद में औरंगजेब ने कैद में डाल दिया था और वहीं कैद में रहते हुए शाहजहां की मृत्यु हो गई थी। तो खैर, जब यह इस प्रकार की बातें फैली तो शाहजहां के पुत्रों औरंगजेब, दारा शिकोह, शुजा और मुराद के बीच में उत्तराधिकार को लेकर संघर्ष होने लग गया। अब मुगल जब आपस में लड़ रहे थे, भिड़ रहे थे, एक दूसरे को मार रहे थे, काट रहे थे, तो मराठों के लिए यह एक अच्छा अवसर था अपने राज्य का विस्तार करने का, और मराठों के द्वारा बहुत अच्छा खासा विस्तार कर लिया गया था। तो यह उस समय की पृष्ठभूमि है जब इनका जन्म हुआ था। अब आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी इनका जन्म कब हुआ था। जब ये दो वर्ष के थे सन सोलह सौ उनसठ ईस्वी में, तब इनकी माता साईबाई का निधन हो गया था। साईबाई का निधन होने के बाद इनके पालन पोषण की जिम्मेदारी शिवाजी महाराज की मातोश्री जीजाबाई के द्वारा उठाई गई और जीजाबाई ने इनो, जीजाबाई ने इनको लगभग लगभग बहुत सारी भाषाओं का ज्ञान करा दिया था। इनको मराठी तो आती ही थी, इनको हिंदी भी आती थी, संस्कृत भी आती थी, पुर्तगाली भी आती थी, अंग्रेजी भी आती थी। इतनी सारी भाषाएं सीखने का क्या मतलब, कुछ फायदा है क्या इस बात का? बिल्कुल है। अगर आपको बहुत सारी भाषाएं आती हैं तो सोचो आपका कम्युनिकेशन स्किल कितना गजब का हो जाता है। एक और उस समय वहां पुर्तगाली भी थे, अंग्रेज भी थे, इसके अलावा मुगल भी थे, तो फारसी भी आती थी, मुगलों से भी अच्छा कम्युनिकेशन कर सकते थे, पुर्तगालियों से भी अच्छा कम्युनिकेशन कर सकते थे, अंग्रेजों से भी अच्छा कम्युनिकेशन कर सकते थे। हम ये देखते हैं सोलह सौ चौरासी ईस्वी में इन्होंने अंग्रेजों के साथ में एक संधि की थी और उस संधि का उद्देश्य यह था कि आज अगर मुगलों से लोहा लेना है तो आपके पास में उन्नत किस्म के हथियार होने चाहिए, और उसी लिए इन्होंने सोलह सौ चौरासी ईस्वी में अंग्रेजों के साथ में संधि की थी।
भाषा सीखने का अपना एक अलग महत्व होता है, अपना एक फायदा होता है कि अगर आप सामने वाले की भाषा को जानते हैं तो आप उसके अर्थ के साथ साथ उसके भाव को भी समझ सकते हैं कि किस भाव के तहत वो कहा गया है। लेकिन अगर आप एक मीडिएटर रखते हैं तो मीडिएटर आपको अर्थ तो समझा सकता है, लेकिन उन भावों को उस रूप में नहीं समझा सकता जैसा वो एक्चुअल में होते हैं। खैर, इनके द्वारा कुछ काव्यों की, ग्रंथों की भी रचना की गई जो इस बात की पुष्टि करते हैं कि हाँ, इनको बहुत सारी भाषाएं आती थी। जैसे कुछ एग्जाम्पल रखता हूं। संस्कृत में इनके द्वारा लिखा गया था बुद्ध भूषणम, एक काव्य है जिससे राजनीति की जानकारी मिलती है और सैन्य क्षेत्र की जानकारी मिलती है। अब राजनीति और सैन्य क्षेत्र पर अगर इन्होंने लिखा है तो देखो तीन चीजें यहां क्लियर हो रही हैं आपके सामने। एक तो भाषा, खुद के मराठी के अलावा दूसरी भाषा भी जानते हैं, राजनीति पर लिख रहे हैं तो राजनीति की भी समझ है, और सैन्य क्षेत्र पर लिख रहे हैं तो इसका मतलब सैन्य क्षेत्र की भी समझ है। हिंदी में भी इनके द्वारा कुछ ग्रंथ लिखे गए थे, जैसे नायिका भेद, सात शातक और इसके अलावा नक्श शिखा। खैर, जब ये आठ वर्ष के हुए तो उस समय बहुत बड़ी उठापटक हुई। मैं बात कर रहा हूं ग्यारह जून सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी की, जब मराठों और मुगलों के बीच में एक संधि हुई थी जिसको पुरंदर की संधि कहा गया। वही पुरंदर जहां पर इनका जन्म हुआ था। यह संधि शिवाजी महाराज, मराठों की ओर से शिवाजी महाराज और मुगलों की ओर से आमेर के जो शासक थे मिर्जा राजा जयसिंह, उनके बीच में हुई थी। क्योंकि हम ये जानते हैं इस संधि से पहले मराठों के द्वारा मुगलों की हालत खराब कर दी गई थी और यह भी पता है कि किस प्रकार से अप्रैल सोलह ईस्वी में शिवाजी महाराज ने मुट्ठी भर सैनिकों के साथ में लाल महल में प्रवेश किया और औरंगजेब के मामा शाइस्ता खां की उंगलियां काट दी थी मुगलिया हरम में घुसकर, और शाइस्ता खां का फिर ट्रांसफर कर दिया गया था दूसरी जगह। तो इसीलिए मराठों के विरुद्ध एक सैन्य अभियान चलाने के लिए आमेर के शासक मिर्जा राजा जयसिंह को भेजा गया था और 11 जून सोलह ईस्वी को यह संधि हुई थी। मैं कहना यह चाह रहा हूं कि जब यह संधि हुई तो इस समय इनकी आयु आठ वर्ष थी और ये सारी इस प्रकार की उठापटक देख रहे थे और निश्चित ही इन सारी बातों का असर व्यक्तित्व पर पड़ता ही है। संधि की कुछ शर्तें थी कि मराठे अपने 35 दुर्गों में से 23 दुर्ग मुगलों को दे देंगे। इसके अलावा मराठों के पास जो सालाना 40 लाख की आय के जो परगने हैं वो भी मुगलों को दे दिए जाएंगे। संभाजी राजे को 5000 का मनसबदार बनाया जाएगा और मुगलिया दरबार में भेजा जाएगा मुगलिया सेवा के लिए। शिवाजी महाराज मुगलिया दरबार से मुक्त रहेंगे, मतलब उनको उपस्थित होना जरूरी नहीं है, लेकिन यदि कभी ऐसा आदेश हो जाता है तो उनको उपस्थित होना पड़ेगा। ये ऐसी शर्तें थी उस पुरंदर की संधि की।
उसी संधि की शर्तों के तहत शिवाजी महाराज ने संभाजी राजे को आमेर के शासक मिर्जा राजा जयसिंह के पास में एक पॉलिटिकल होस्टेजेस के तौर पर भी भेजा था। खैर, बाद में हम जानते हैं कि जब ये नौ वर्ष के हुए तो सोलह ईस्वी में शिवाजी महाराज औरंगज़ेब से मिलने के लिए आगरा गए थे। अब उस समय हवाई जहाज़ या फिर ट्रेन तो थी नहीं, बस तो थी नहीं। घोड़े पर बैठकर वो सफ़र किया था और इनके साथ में संभाजी राजे भी गए थे। मतलब एक नौ वर्ष के बालक ने 1200-1300 किलोमीटर का सफ़र तय किया था। आज थोड़ी देर साइकिल चला के देखो, कमर दुख जाती है, हालत खराब हो जाती है। तो ये बातें मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि समझ में आए कि इन्होंने अपने बचपन में ही संघर्ष का वो दौर देखा था। अब मैं आपको सीधे लेकर चलता हूँ वर्ष 1680 ईस्वी में, जब मराठा साम्राज्य में उठापटक हुई। अप्रैल 1680 ईस्वी में शिवाजी महाराज की मृत्यु हो गई थी और उनकी मृत्यु के समय तक संभाजी राजे को पन्हाला के दुर्ग में रखा गया था अंडर सर्विलांस। कुछ कारणों की वजह से इनको देख रेख में नजरबंद रखा गया था पन्हाला के दुर्ग में। और मराठा राजधानी थी रायगढ़। तो ये जब नजरबंद थे, अंडर सर्विलांस थे, तो रायगढ़ में इस प्रकार की व्यवस्था हुई कि संभाजी राजे को उत्तराधिकार से दूर रखा जाए, उनको उत्तराधिकारी बनाने की बजाय उनके जो दूसरे भाई हैं राजा राम, उनको उत्तराधिकारी बना दिया गया। और इस सारे खेल में राजा राम की जो माता थी सोयराबाई, इसके अलावा वहाँ के रायगढ़ के कुछ मंत्री थे जिनमें से एक प्रमुख नाम है अन्नाजी दत्तो। इन्होंने मिलकर राजा राम को अगला शासक बना दिया और ये पन्हाला के दुर्ग में अंडर सर्विलांस थे। लेकिन अब ये जो व्यवस्था रायगढ़ में हुई, इससे बहुत सारे मराठे खुश नहीं थे, बहुत सारे वहीं के मंत्री भी खुश नहीं थे, कमांडर इन चीफ जो थे हम्बीराव मोहिते, वो भी खुश नहीं थे। ये लोग धीरे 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 वहाँ से निकल के रायगढ़ से और ये सब इकट्ठा होने लगे कहाँ पर, पन्हाला के दुर्ग में। पन्हाला में संभाजी राजे की स्थिति मज़बूत होने लगी और इन्होंने पन्हाला के दुर्ग को अपने अधिकार में ले लिया। उसके बाद सेना तैयार की। वहाँ पर हम्बीराव मोहिते के द्वारा क्या किया गया, रायगढ़ के दुर्ग में अन्नाजी दत्तो और कुछ मंत्रियों को गिरफ़्तार कर लिया गया, पेशवा मोरोपंत को, और गिरफ़्तार करके पन्हाला में भेज दिया गया संभाजी राजे के पास में। संभाजी राजे ने इनको कैद में डाल दिया, लेकिन बाद में उदारता का परिचय दिया और उदारता दिखाते हुए सोलह ईस्वी में अन्नाजी दत्तो को रिहा कर दिया, अपना मजूमदार बनाया, मतलब अकाउंटेंट बनाया। लेकिन जब फिर से अन्नाजी दत्तो षड्यंत्र में लीन थे कि संभाजी राजे के भोजन में जहर मिला दिया जाए और जहर देकर मार दिया जाए, तो अन्नाजी दत्तों के हाथ पैरों में बेड़ियाँ बांधी गई और हाथी के पैरों तले फेंक दिया गया। हाथी ने कुचलकर इनको मौत के घाट उतार दिया अन्नाजी दत्तों को। खैर, वापस पन्हाला के दुर्ग में चलते हैं कि पन्हाला के दुर्ग पर जब इन्होंने अपना अधिकार कर लिया तो बीस हज़ार की सेना तैयार करके अब ये राजधानी की ओर चल पड़े संभाजी राजे।
राजधानी कहां? रायगढ़। रायगढ़ की ओर चल पड़े और वहां पर 18 जून 1680 ईस्वी को इन्होंने राजधानी में प्रवेश किया अपने 20,000 सैनिकों के साथ में। इनका वहां पर कोई किसी प्रकार का विरोध नहीं हुआ, क्योंकि जो विरोध करने वाले थे उनको पहले ही जेल में डाल दिया गया था। और जो राजा राम थे वो मात्र इस समय 10 वर्ष के बालक ही थे। सन 1670 ईस्वी में उनका जन्म हुआ था। 1680 ईस्वी में 10 वर्ष की आयु में रायगढ़ में कुछ मंत्रियों और उनकी माता के द्वारा व्यवस्था करके उनको बैठा दिया गया गद्दी पर। तो वो एक अबोध बालक थे, इसीलिए उनके विरुद्ध इन्होंने कोई कार्यवाही नहीं की और उनके लिए भी एक उदारता का परिचय दिया। खैर, 18 जून को दुर्ग में प्रवेश हुआ। 20 जुलाई 1680 ईस्वी को यह गद्दी पर बैठे और औपचारिक रूप से इनका जो राज्याभिषेक हुआ, मतलब संभाजी राजे, छत्रपति संभाजी राजे बन गए 16 जनवरी 1681 ईस्वी को। यहां तक क्लियर। अब जब ये शासक बने तो इन्होंने उस अभियान को कंटिन्यू रखा जो इनके पिता CHHATRAPATI SHIVAJI MAHARAJ के द्वारा चलाया गया था। इन्होंने पुर्तगालियों पर आक्रमण किया गोवा में। इन्होंने मैसूर प्राप्त करने का भी प्रयास किया था। मैसूर के शासक की उपाधि हुआ करती थी चिक्का राजा, उनको चिक्का राजा कहा जाता था। इसके अलावा इन्होंने अंग्रेजों के साथ में संधि की सोलह सौ चौरासी ईस्वी में, जिसकी चर्चा मैं आपके साथ में कर चुका, और मुगलों के विरुद्ध भी इन्होंने मोर्चा खोला। अब मैं एक युद्ध की तरफ आपको लेकर चलता हूं और धीरे धीरे हम उस ओर बढ़ रहे हैं कि इनको कैसे गिरफ्तार किया गया। सोलह सौ सतासी ईस्वी में मराठों और मुगलों के बीच में एक युद्ध हुआ जिसको वाई का युद्ध कहा जाता है। वाई स्थान पर वो लड़ा गया। ये वाई जो स्थान है वेस्टर्न घाट का जो एरिया आता है इससे पूर्व की ओर पड़ता है, और यही युद्ध महाबलेश्वर स्थान पर भी लड़ा गया। महाबलेश्वर जो वेस्टर्न घाट पर ही आता है, एक सेंचुरी आती है कोयना, उसके ऊपर का क्षेत्र है ये। आज हो सकता है वहां का जंगल थोड़ा सा कम हो, लेकिन उस समय बहुत घना जंगल हुआ करता था। आज भी है, अगर आप वेस्टर्न घाट में जाएंगे तो आज भी बहुत घना जंगल है। और मुझे तो ये ध्यान है कि एक बार मैं राजस्थान की सरिस्का सेंचुरी में गया था और बारिश के समय गया था, तो इतना जंगल वहां पर खड़ा हुआ था कि मुझे 100 मीटर चलने में भी बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही थी। तो सोचो उस जंगल में सैनिक जब चलते थे अपने साथ में हथियार लेकर, तो उनको कितनी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती होगी। जंगल है, खाइयां हैं, तंग रास्ते हैं, जिनको नाल, राजस्थान में जिनको नाल कहा जाता है, तो वहां उस स्थान पर इनका युद्ध हुआ। ऐसे स्थानों पर लड़ने में मराठों की एक्सपर्टीज होती थी, ये बहुत विशेषज्ञ थे उस क्षेत्र में लड़ने के। लेकिन मुगलों के साथ में यह एक्सपर्टीज नहीं थी। मुगल ऐसे क्षेत्र में लड़ने के आदी नहीं थे, वो खुले मैदान में लड़ सकते थे, जबकि मराठा ऐसे क्षेत्र में लड़ सकते थे। इन्होंने सोलह सौ सतासी में मुगलों को पराजित किया, लेकिन इनके जो कमांडर इन चीफ थे हंबीराव मोहिते, वो मृत्यु को प्राप्त हो गए।
और यही समय था सोलह सौ सतासी ईस्वी से जब संभाजी राजे के विरुद्ध षड्यंत्रों का दौर शुरू हो गया। और इस षड्यंत्रों में, षड्यंत्रों को करने में सबसे आगे थे इनके साले, जिनका नाम था गणोजी शिर्के, जो इनकी पत्नी के भाई थे, और उन्हीं की वजह से इनको पकड़ लिया गया। तो अब हम बात करते हैं अक्टूबर सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी की, जब एक व्यक्ति को पराजित करने का और मारने का प्रयास किया गया। वो व्यक्ति थे कवि कलश। कौन कवि कलश? कवि कलश जो उज्जैन के ब्राह्मण थे, इनके संभाजी राजे के मित्र थे और इनके सलाहकार थे, इनके बहुत विश्वसनीय व्यक्ति थे। तो कवि कलश को इनसे दूर करने का प्रयास किया गया और सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में कवि कलश पर जब आक्रमण किया गया तो उनको खेलना के दुर्ग में जाकर शरण लेनी पड़ी। खेलना का दुर्ग वर्तमान में विशालगढ़ कहलाता है। पूछा जाता है सवाल कि किसके द्वारा खेलना के दुर्ग का नाम विशालगढ़ रखा गया? शिवाजी महाराज के द्वारा। या यह भी पूछ लिया जाता है कि खेलना के दुर्ग का नाम क्या रखा गया? विशालगढ़ रखा गया, ध्यान रखना। तो कवि कलश को जब खेलना या आज का जो विशालगढ़ है वहां पर जब शरण लेनी पड़ी तो संभाजी राजे अपनी राजधानी रायगढ़ से एक सेना लेकर खेलना के दुर्ग की ओर चल पड़े। वहां पर कवि कलश की सहायता की। कवि कलश को लेकर ये वापस जब राजधानी की ओर जा रहे थे तो कुछ समय के लिए ये संगमेश्वर स्थान पर रुके। यही वो स्थान है जहां से अब इनको गिरफ्तार किया जाएगा। संगमेश्वर जो वर्तमान में महाराष्ट्र के रत्नगिरी जिले में आता है। रत्नगिरी जो शहर है वहां से लगभग ये 30-35 किलोमीटर की दूरी पर नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है। ये वहां कुछ समय के लिए रुके। यहीं संगमेश्वर में इनके सलाहकार और मित्र कवि कलश के द्वारा काफी सुंदर गार्डन बनाए गए थे। कुछ हवेलियां, कोठियां बनाई गई थी कि राजा अगर यहां आए तो आराम से विश्राम कर सके। घने जंगलों के बीच में ये एरिया हुआ करता था। अब देखो, ध्यान देना, गणोजी शिर्के के द्वारा यह षड्यंत्र किया गया, ये यहां पर रुके हुए थे, इसकी सूचना मुगल अधिकारी मुकर्रब खान को दे दी गई। मुकर्रब खान दरअसल एक टाइटल है, इसका नाम कुछ और हुआ करता था, शेख करके कुछ हुआ करता था, मुझे ध्यान नहीं आ रहा। मुकर्रब खान जो मुगलों का 6000 का मनसबदार हुआ करता था, उसको यह सूचना मिली। लेकिन केवल सूचना से कुछ नहीं होना ना, अगर यहां पे बड़ी सेना शिवाजी संभाजी राजे के पास में अगर है तो मुकर्रब खान क्या कर लेगा? तो इनके साथ का ही कोई व्यक्ति इंटरनल मुगलों के साथ में और गणोजी शिर्के के साथ में मिला हुआ था, क्योंकि संभाजी राजे जब संगमेश्वर पर रुके तो अपनी एक बहुत बड़ी सेना को राजधानी लौटने के आदेश दे दिए। यह गलती हो गई यहां पर। और उनका कौन ऐसा सलाहकार रहा होगा जिसकी वजह से सेना को वहां से लौटने के आदेश दे दिए?
ऐसा भी कहा जाता है कि कवि कलश के द्वारा ऐसा किया गया, लेकिन हम ये जानते हैं कि कवि कलश ने मुगलों से युद्ध किया था इनको बचाने के लिए, संभाजी राजे को। उनको तीर लगा था एक आकर। और हम ये भी जानते हैं कि औरंगजेब ने जब कैद किया था तो कवि कलश की जबान को बाहर खिंचवा दिया था और कटवा दिया था। लेकिन जरूर कोई ना कोई सलाहकार यहां पर था जिसकी सलाह से सेना को वापस भेज दिया गया था। और जैसा हुआ करता था अमूमन कि राजा जब कहीं पर रुका करते थे तो वहां आमोद प्रमोद में लीन हो जाया करते थे। अब यहां मुकर्रब खान पहुंचा, 2000 विशेष सैनिक थे, 1000 अलग सैनिक थे, 3000 सैनिकों को लेकर पहुंचा। लेकिन जैसा मैंने बताया बहुत घना जंगल था, तंग रास्ते थे, घाटियां थी, उसकी वजह से यहां 300-400 सैनिक पहुंच पाए। और कवि कलश ने जब सामना किया सेना का तो कवि कलश के सीधे हाथ में एक तीर आकर लगा। इनको पकड़ लिया गया, कवि कलश को भी, संभाजी राजे को भी पकड़ लिया गया। संभाजी राजे को बालों से पकड़कर घसीटा गया और इनके साथ और जो इनके 25 मंत्री और जो सलाहकार थे उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। उनकी जो पत्नियां थी उनको भी और जो पुत्रियां थी उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। अब ये जो सूचना है ये आग की तरह फैली और औरंगजेब को इसी सूचना का इंतजार था, क्योंकि औरंगजेब ने अपनी पूरी ताकत, पूरी जान लगा दी थी कि किसी भी प्रकार से संभाजी राजे को पकड़ लो। यह सूचना फैली, 1 फरवरी सोलह सौ उनासी ईस्वी को संभाजी राजे को गिरफ्तार कर लिया गया था और 15 फरवरी सोलह सौ उनासी ईस्वी को इनको बहादुरगढ़ ले जाया गया। बहादुरगढ़ का एक फोर्ट है जो वर्तमान में महाराष्ट्र के ही अहमदनगर में आता है। औरंगजेब का दरबार वहीं लगा करता था उस समय। अब देखो जब वहां इनको लेकर गए और जैसा सोर्सेज में लिखा गया है, मैं ठीक आपको उसी रूप में बताता हूं कि कैसे इनको अपमानित किया गया था। जब ये बहादुरगढ़ पहुंचे तो इनको दरबार तक ले जाने से पहले 6 किलोमीटर पहले ऊंट पर बांध दिया गया। ऊपर जोकर जैसे कपड़े पहनते हैं ना, वैसे कपड़े पहनाए गए। सिर पर जो जोकर वाली टोपी होती है वो टोपी लगाई गई और उस टोपी पर घंटी बांधी गई, इनके हाथों पर घंटियां बांधी गई, ताकि जब ऊंट चले तो एक तो ये जोकर के कपड़े में है, दूसरा वो घंटियां बजती रहे और लोग जब इनको देखें तो उनको एक तमाशा देखकर मजा आ जाए। ऊंट चल रहा है, ये बंधे हुए हैं, घंटी बंधी हुई है, जोकर के कपड़े पहनाए हुए हैं, इनको भी ऊंट पर बांधा हुआ है, कभी कलश को भी बांधा हुआ है और ड्रम बजाते हुए लोग आगे बढ़ रहे हैं और वहीं पर बहुत बड़ी संख्या में लोग खड़े हैं, इनका तमाशा देख रहे हैं और हंस रहे हैं। अब सोचो किस प्रकार से इनके स्वाभिमान को तार तार कर दिया गया था। और यही वो कारण है जिसकी वजह से अब आगे चलकर संभाजी राजे वो बात कहेंगे जिसकी शुरुआत से मैंने इस वीडियो की स्टार्टिंग की थी। इनको अपमानित किया गया और वहां ले जाया गया जहां औरंगजेब का दरबार चल रहा था।
आगे लिखा हुआ है सोर्स में, औरंगजेब अपनी गद्दी से उतरता है और उतरकर अपने घुटनों के बल बैठकर अपने अल्लाह को शुक्रिया करता है इस जीत के लिए, क्योंकि यह जीत औरंगजेब के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। इसके बाद औरंगजेब ने दोनों को जेल में बंद करवा दिया और जहां ये जेल में बंद थे इनके पास में एक अपने अधिकारी रूहुल्ला खां को भेजा। रूहुल्ला खां ने संभाजी राजे से कहा कि आपकी जान बख्श दी जाएगी, लेकिन कुछ शर्तें हैं। आपने जिन जिन किलों पर अधिकार किया है वो वापस सरेंडर कर दो, वापस दे दो। जिन जिन खजाने पर आपने जहां जहां धावा बोला है, जहां जहां छुपा रखा है खजाना, वो खजाना वापस लौटा दो। और इसके अलावा यह बता दो कि हमारे ओर के ऐसे कौन कौन से लोग हैं जो आपसे मिले हुए हैं। संभाजी राजे ने क्या कहा कि तुम्हारे बादशाह से कहो कि अगर वो मुझसे दोस्ती करना चाहता है तो अपनी एक लड़की मुझे दे दे, मतलब अपनी लड़की की शादी मुझसे करा दे। और इसके बाद ये औरंगजेब के बारे में जितना कुछ कह सकते थे उतना किया। सोचो आप, ये स्पष्ट है, ये इनको पता है कि औरंगजेब इनको जीवित छोड़ने वाला नहीं है और अगर ये इस प्रकार की बातें करेंगे तो इनकी मौत बहुत ज्यादा दर्दनाक हो सकती है। उसके बावजूद इन्होंने जीवन को गले लगाने की बजाय मृत्यु को गले लगाना ज्यादा उचित क्यों समझा और ऐसे माहौल में इतनी निडरता दिखाई? उसका कारण यही था कि आरंभ में जब इनको लाया गया और जिस प्रकार से लोगों के बीच में इनको अपमानित किया गया था, तो इन्होंने भी यही सोचा था कि स्वाभिमान को जिस प्रकार से तार तार किया गया है, शायद ये अब उस सम्मान के साथ में अपना राज्य नहीं चला सकते, अपना शासन नहीं कर सकते। इसीलिए जीवित रहने से बेहतर इन्होंने मृत्यु को गले लगाना उचित समझा और औरंगजेब के लिए इस प्रकार की बातें कही। खैर, जैसा अब इनके साथ में होना था, इनकी जीभ को पकड़कर खींचा गया और काट दिया गया। अब जैसा जो सोर्स में लिखा गया वो बता रहा हूं। जलती हुई सलाखें ली, इनकी आंखों में डाल दी गई। इनके जो मित्र थे कवि कलश, उनके बारे में जैसा लिखा गया है हिस्टोरिया दो मोगोर में कि कवि कलश की जीभ को तो खींचकर उखाड़ा गया। सोचो आप एक बार इमेजिन करके देखो, किसी जिंदा व्यक्ति की जीभ को खींचकर उखाड़ना। हालांकि जदुनाथ सरकार की किताब में लिखा गया है कि खींचा गया और फिर काटा गया। खैर, संभाजी राजे के एक एक करके एक एक करके नाखून उखाड़े गए, इनके शरीर के अंगों को काटा गया। मतलब 11 मार्च सोलह सौ उनासी ईस्वी को जब इनको मौत के घाट उतारा गया, उससे पहले लगभग 14-15 दिनों तक इनको जो यातनाएं दी गई वो आपको बता रहा हूं। इनके शरीर के अंगों को काटा जाता और कुत्तों के आगे फेंक दिया जाता, फिर काटा जाता, फिर फेंक दिया जाता, फिर काटा जाता, फिर फेंक दिया जाता। और अंततः 11 मार्च सोलह सौ नवासी ईस्वी को इनका सिर काट दिया गया, सिर खोला गया, सिर में भूसा भरा गया और भूसा भरने के बाद उसको हर नगर में भेजा गया, ड्रम के साथ में भेजा गया, यह मैसेज दिलाने के लिए कि देखो हमने किस प्रकार से मराठों के साथ में किया है और मराठे भयभीत हो जाएं। लेकिन इसका हुआ बिल्कुल विपरीत, मराठे संगठित हो गए और औरंगजेब का जो पूरे भारत को जीतने का सपना था वो सपना ही रह गया और वहीं दक्खन में ही औरंगजेब दफन हो गया। हिस्टोरिया दो मोगोर में थोड़ा सा अलग लिखा हुआ है कि किस प्रकार से इनको मारा गया।
वहां लिखा है कि कुल्हाड़ी से इनका सिर काटा गया और मारने से पहले इनका दिल निकाला गया, इनका दिल निकाल लिया गया बाहर। मतलब उसी प्रकार की क्रूरता दिखाई गई जिस प्रकार की क्रूरता बंदा सिंह बहादुर के साथ आने वाले समय में फर्रुखसियर ने दिखाई थी। हालांकि हम ये देखते हैं कि मुगल शासक अकबर के समय में इस प्रकार की क्रूरता नहीं दिखाई गई थी, लेकिन यह क्रूरता का जो दौर है यह औरंगजेब के शासनकाल में शुरू हुआ और आगे तक हम देखते हैं कि फर्रुखसियर ने भी किस प्रकार से किया था और आगे हम ये भी देखते हैं कि किस प्रकार से जो मुगल शासक बने थे उनका नैतिक और चारित्रिक पतन भी हो गया था। मोहम्मद शाह रंगीला तो इस प्रकार का मुगल शासक था जिसके द्वारा स्वयं अपनी ही नग्न अवस्था के चित्र बनाए जाते थे। वो दरबार में स्वयं नग्न आ जाया करता था, अपने दरबारियों तक के कपड़े उतरवा देता था। खैर, अब जब संभाजी राजे की मृत्यु हुई सोलह सौ नवासी ईस्वी में, तो इनके ही भाई राजा राम को अगला मराठा शासक बनाया गया। वो सत्रह सौ ईस्वी तक शासक रहे। बाद में फिर मराठों में षड्यंत्रों का दौर चालू हुआ और ताराबाई के द्वारा अपने पुत्र की संरक्षिका के तौर पर शासन किया गया। और फिर बाद में सत्रह सौ सात ईस्वी में इनके जो पुत्र थे शाहू, वो अगले छत्रपति बने थे सत्रह सौ सात से सत्रह सौ उनचास तक। और हम ये देखते हैं कि किस प्रकार से छत्रपति शाहू के शासनकाल में पेशवाओं का वर्चस्व बढ़ता चला गया था। इस पर बात करेंगे किसी और वीडियो में। Thank you, जय हिंद।